हेलो दोस्तों, welcome back to the channel once again. आशा करती हूँ आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। सो सैटरडे की मॉर्निंग हो रही है, वीकेंड व्लॉग शेयर कर रही हूँ। तो आज बहुत ज़्यादा जल्दी तो नहीं, पर हाँ साढ़े छः के आसपास मैं उठकर नीचे आ गई थी। और सबसे पहले अभी कोई उठा नहीं है तो तसल्ली से अपनी दवाई ली और पानी पिया है और उसके बाद मैं करूँगी अपनी yoga. सो yoga आज मैं अपनी पूरी एक घंटे की करूँगी क्योंकि आज खाना बनाने की कोई हड़बड़ी नहीं है कि किसी को ऑफिस या स्कूल नहीं जाना है। तो यहाँ पर yoga करने के बाद उसके बाद मैं लगूँगी नाश्ते में। तो आज नाश्ते में बनाऊँगी रागी के डोसे और आप लोगों के साथ भी रेसिपी शेयर करूँगी। और यहाँ पर अब मैं yoga करने के बाद निकाल रही हूँ रागी के डोसे के लिए तीन सामान, सूजी, चावल का आटा और रागी का आटा। और मैंने yoga करने के बाद चाय भी पी ली थी। वैसे तो yoga के बाद चाय नहीं पीनी चाहिए, लेकिन नाश्ते में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा तो मैंने सोचा भूख भी लगती है yoga करने के बाद, तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी आधी कप चाय और नट्स ले लेती हूँ। और उसके बाद जब नाश्ता रेडी हो जाएगा तब हम सब लोग मिलके कर लेंगे नाश्ता। चलिए अब रेसिपी को भी देख लेते हैं। तो इसमें मैंने डाला है एक कप रागी का आटा, मिक्सिंग बोल में डाल देंगे। और ये जो रागी का आटा है ये आपको इंडियन स्टोर पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी कप बारीक वाली सूजी, जिसको कि आपको भूनना नहीं है, और वन फोर्थ कप मैंने इसमें डाला है चावल का आटा। रेशो में एक बार और बता देती हूँ, एक कप रागी का आटा, आधी कप सूजी और वन फोर्थ कप चावल का आटा और वन फोर्थ कप ही मैंने इसमें डाला है दही। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ बेसिक मसाले, काली मिर्च का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा जीरा। आप चाहें तो इसमें onion, garlic, ginger, green chilli ये चारों चीज़ भी अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें सिर्फ बेसिक मसाले डाले हैं, नमक, काली मिर्च और जीरा। पानी डाल के इसका बैटर बना लेंगे और बैटर को थोड़ी देर के लिए कवर करके छोड़ देंगे। कवर करेंगे करीबन पंद्रह मिनट के लिए, क्योंकि रागी, चावल का आटा और सूजी तीनों ही चीज़ें पानी को एब्जॉर्व कर लेंगी। मैंने इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था तो ये थिक हो गया है। पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को दोबारा से एडजस्ट कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम डोसे जैसी होनी चाहिए, इवन डोसे से भी थोड़ी सी और लिक्विडी फॉर्म में होनी चाहिए। मैं अभी आपको इसकी लास्ट कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। तो इसकी लास्ट कंसिस्टेंसी लगभग इस तरीके की होनी चाहिए जैसी आपको वीडियो में दिख रही है।
यहाँ मैंने ले लिया अपना cast iron tawa और इसको पहले अच्छे से गर्म कर लिया था। उसके बाद मीडियम फ्लेम पर थोड़े से पानी के छींटे डाल के इसको हल्का सा कूल डाउन किया। उसके बाद मैंने इस पर रागी का जो डोसा है वो स्प्रेड कर दिया है। जब वो हल्का सा ड्राई हो गया तो उस पर लगाया ऊपर से ऑयल और कॉर्नर में ऑयल। तो यहाँ पे हमारा पहला डोसा बन के रेडी है। तो आपको जो ये cast iron tawa होता है इसको कैसे सीजन करना है वो मैं आपको दूसरे वाले डोसे में बताती हूँ। तो आप देखिए कितना अच्छा यहाँ पे पहला डोसा बन के तैयार हुआ है।
तो जब भी भी आप डोसा बनाएं उससे पहले तवे को थोड़ा सा कूल डाउन कर लें पानी डाल के, और कूल डाउन करते वक्त फ्लेम को थोड़ा सा आपने लो कर देना है। उसके बाद दोबारा फ्लेम को मीडियम करना है और इस तरीके से डोसे को स्प्रेड कर देना है। अब डोसे के कॉर्नर में और सेंटर में डाल देना है थोड़ा सा ऑयल, बटर, घी, जिसमें अभी आप बनाना चाहते हैं। जैसे ही नीचे से हल्का सा सिक जाए तो इसको आपको फ्लिप कर देना है। बहुत इजी तरीके से आप ये रागी के डोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इनको जो नॉन स्टिक पैन होते हैं उसमें भी बना सकते हैं। नाश्ता होने के बाद अब दोनों ही बच्चों को मैं थोड़ी सी होम स्कूलिंग कराऊंगी। तो होम स्कूलिंग कराने के लिए मैं इंडिया जब भी जाती हूँ इनके लिए वहाँ से बुक्स वगैरह कुछ लेकर आती हूँ, जिससे कि मैं इनको स्कूल के अलावा कुछ एक्स्ट्रा भी पढ़ा सकूँ। तो यतका को करा रही हूँ इंडिया की ही बुक से मैथ, और साथ में फिर मैं भव को भी पढ़ाऊँगी। दोनों ही बच्चों को होमवर्क देने के बाद मैंने पूजा करी, लड्डू गोपाल जी के दर्शन मैंने आपको कराए हैं। और ये जो आपको डाइनिंग पर स्टोरेज दिख रहा है ये मैं इंडिया से लेकर आई थी। एंड then lunch में सिंपल सा खाना बना लिया था, दाल चावल रोटी सब्जी रायता एंड सैलड। अच्छा, मैंने ना एक केक बेक किया था तो बच्चों ने मेरे को पहले ही बोल दिया था कि मम्मा आप केक बेक करके रख देना और उसके बाद उसकी आप डेकोरेशन वाली क्रीम बना देना, लेकिन डेकोरेशन हम खुद करेंगे। तो सैटरडे में लंच वगैरह सबने कर लिया है और यहाँ पर ये जो केक मैंने बेक किया था ये दोनों ही बच्चों ने मिलकर डेकोरेट किया है। ऑल दो देखने में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल आप लोगों को नहीं लग रहा होगा, पर मुझे बहुत अच्छा लगा, सो that इस तरह से बच्चे कुछ सीख भी पाए और उनका जो स्क्रीन टाइम है वो वीकेंड पे मिनिमाइज़ भी हो गया। ऑल दो मेरे बच्चों के पास ना तो आईपैड है, आईपैड है क्योंकि जब कोविड था तब हम लोगों ने लिया था क्योंकि यतका की ऑनलाइन क्लासेस होती थी, लेकिन वो सिर्फ क्लासेस के लिए लिया था, अदरवाइज़ मेरे बच्चे मोबाइल आईपैड ये सब नहीं देखते हैं। अच्छा, टीवी तो देखते हैं पर ऐसा नहीं है ये पूरे दिन टीवी ही देखते रहते हैं। मैं इस तरह से कभी उनको वीकेंड पे केक की कुछ एक्टिविटी करके या कुछ ना कुछ करके इस तरह से उनको बिज़ी रखने की कोशिश करती हूँ, जिससे कि बच्चे कुछ सीखते भी हैं और उनका स्क्रीन टाइम भी कम होता है। तो यहाँ पे सैटरडे में आफ्टर लंच हम लोगों ने केक का ही डेजर्ट कर लिया था, बहुत ही अच्छा बना था।
एंड लंच करके और डेजर्ट करने के थोड़ी देर बाद हम लोग कॉस्को गए थे, वहाँ से कुछ ग्रॉसरी का सामान लाना था और कॉस्को में कर दी है क्रिसमस की और हैलोवीन की डेकोरेशन। Then IKEA भी गए, वहाँ से कोई एक फ़र्नीचर लेना था और बच्चों का मन था आइकिया में जो वेज मील मिलती है वो खाने का, तो हम लोगों ने वो ऑर्डर कर दी। ऑल्दो घर पर खाना रखा हुआ था, कॉस्को से मैं कुछ फुल पीजेज लेकर आई हूँ, उनमें से एक ये है, काफ़ी कंफर्टेबल है। और अब आप लोगों को इससे शेयर कर रही हूँ संडे का दिन।
आज मेरे घर पर पॉटलक है, कुछ फ्रेंड्स विद फैमिली आएंगी तो मेरे को बनानी है आलू की सब्ज़ी और पूड़ी। बाकी जो फ्रेंड्स हैं वो भी कुछ कुछ लाएंगी। तो आलू की सब्ज़ी की रेसिपी तो मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगी, बहुत सिंपल सी मैं बनाऊँगी आज। लेकिन हाँ, मैं इंडिया से एक नई कढ़ाई और कुकर लाई थी और जब भी हम नया बर्तन यूज़ करते हैं उससे पहले लड्डू गोपाल जी के भोग के लिए उसमें कुछ मीठा मैं ज़रूर बनाती हूँ। तो मैं आज अपनी नई कढ़ाई में बना रही हूँ वर्मिसिली की kheer, एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट आपको बताऊँगी। तो यहाँ मैंने अपनी नई कढ़ाई को वॉश कर कर गैस पर चढ़ा दिया है। इसमें मैं डालूँगी दूध। तो दूध इसमें मैं डालूँगी पाँच कप। अगर आप लीटर की बात करें तो आप इसमें एक लीटर दूध डाल दीजिएगा, क्योंकि एक लीटर करीबन चार से पाँच कप के आसपास होता है। तो यहाँ मैंने पाँच कप इसमें दूध डाल दिया है। और यहाँ पर अब दूध में हल्का सा बॉईल आ गया है और इसमें मैंने डाल दी है आधी कप भुने हुए जवे।
अब लो टू मीडियम फ्लेम पर बीच बीच में चलाते हुए इन जवों को जब तक पका लेना है जब तक ये दूध में ऊपर फ्लोट नहीं हो जाते हैं, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है।
एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट बता रही हूँ फ्रेंड्स।
तो यहाँ हमारे जवे भी पक के तैयार हो गए हैं और दूध के ऊपर फ्लोट कर रहे हैं।
तो मैं इसमें आधी कप ही चीनी डाल रही हूँ, पाँच कप दूध, आधे कप जवे भुने हुए और आधी कप चीनी। मैंने इसमें ब्राउन शुगर डाली है, आप चाहें तो नॉर्मल वाइट शुगर भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर और पकाएंगे और यहाँ पर kheer बन के हो गई है हमारी रेडी। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर, केसर, नट्स कुछ भी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ आज इसमें इलायची पाउडर डाल रही हूँ, नट्स वगैरह भी मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़े से खाने की तैयारी शाम को जो पॉटलक है उसकी भी करनी है। तो यहाँ पर kheer बन के हमारी हो गई है रेडी भगवान जी के भोग के लिए। पहले ठंडी करूँगी, उसके बाद लड्डू गोपाल जी का भोग लगाऊंगी। सो, अगर आप वर्किंग और फेस्टिवल पे क्विकली कुछ मीठा बनाना चाहते हैं तो आप ये kheer ट्राई कर सकते हैं। Kheer भी बन गई है, आलू मैंने उबाल लिए हैं जो शाम को आलू की सब्ज़ी बनानी है। बर्तन वगैरह भी लगा दिए हैं, घर को भी अरेंज कर दिया है। ये है मेरी एंट्री टेबल जो अभी फ़िलहाल में ही मैंने सेकंड हैंड ली है। इसमें यहाँ पर मैंने कैंडल लाइट अप कर दी है। इसके ऊपर राधा कृष्ण जी की इस तरह से हम लोगों ने फ़ोटो लगा रखी है। एंड किचन भी साफ़ कर दी है, जितना भी हम लोगों को सामान लगेगा वो इस तरह से किचन में अरेंज कर दिया है। किचन एकदम साफ़ है एंड डाइनिंग भी साफ़ कर दी है, लिविंग रूम भी साफ़ कर दिया है। और हर वीक हम लोग इस तरह से फ्लावर्स लेकर आते हैं जिनको कि हम पूजा में भी यूज़ में लेते हैं और थोड़ा डेकोरेशन के काम में भी आ जाते हैं, जिनको कि हम किचन टॉप पर ही इस तरह से इस वाले फ्लावर वास में रख देते हैं। और अभी जब इंडिया गई थी तो वहाँ से ये राम जन्मभूमि की इस तरह की एक डेकोर पीस लाई थी जिसको कि मैंने लिविंग रूम में ही लगा दिया है। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.